टीम इंडिया 6 फरवरी से वेस्टइंडीज के खिलाफ 3 मैचों की वनडे और फिर इतने ही मैचों की T20 series में भिड़ने वाली है। इस सीरीज में टीम इंडिया के कप्तान Rohit Sharma टीम में वापसी कर रहे हैं। रोहित चाहेंगे कि साउथ अफ्रीका में टीम की हार के बाद अब वेस्टइंडीज को भारतीय टीम दोनों सीरीज में मात दे। अब वेस्टइंडीज के खिलाफ सीरीज से पहले टीम इंडिया के लिए एक बड़ी खुशखबरी आ गई है। दरअसल आक्रामक बल्लेबाज Shimron Hetmyer को फिटनेस से जुड़े मसलों की वजह से भारत के खिलाफ होने वाली T20 series के लिए भी वेस्टइंडीज की टीम में नहीं चुना गया। वेस्टइंडीज ने भारत में 16 फरवरी से शुरू होने वाली 3 मैचों की T20 series के लिए Kieron Pollard की अगुवाई में उसी 16 सदस्यीय टीम का चयन किया है, जिसने घरेलू धरती पर 5 मैचों की सीरीज में इंग्लैंड को हराया था। बता दें कि तीनों T20 match 16, 18 और 20 फरवरी को कोलकाता में खेले जाएंगे और इससे पहले अहमदाबाद में 6, 9 और 11 फरवरी को 3 वनडे मैचों की सीरीज खेली जाएगी। हेटमायर को फिर से फिटनेस के आधार पर टीम में नहीं चुना गया और इस महीने के शुरू में वेस्टइंडीज के मुख्य कोच फिल सिमंस ने फिटनेस के प्रति हेटमायर के रवैये पर नाखुशी जाहिर की थी। ये 25 साल का विस्फोटक बल्लेबाज इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज से पहले फिटनेस परीक्षण में नाकाम रहा था। वो अब भी फिटनेस मानदंडों पर खरे नहीं उतरे हैं और जिस वजह से उन्हें टीम से बाहर कर दिया गया है। फिलहाल देखना होगा कि टीम इंडिया वेस्टइंडीज के खिलाफ इन सीरीज में कैसा खेल दिखाएगी। तो आप इस वीडियो को शेयर कीजिए और जुड़े रहिए Headlines Sports के साथ।